Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे हिडन Stocks की। देखिए मार्केट में हम छुपे हुए Stocks आपके लिए लेके आते रहते हैं जो कि लाइमलाइट से दूर होते हैं, लेकिन जब रैली आ जाती है तो फिर वो आपको लाइमलाइट में दिखेंगे, खबरों में दिखेंगे, अलग-अलग जगह आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन ऐसे Stocks आपने अनेकों एग्जाम्पल देखे होंगे, आप अगर आप रेगुलर व्यूअर हैं तो आप जानते होंगे। लेकिन ऐसे Stocks आप अगर देखा जाए तो मेजर क्राइटेरिया क्या होता है इनको ढूंढने का, सेलेक्ट करने का, वो प्राइस एक्शन इनका, इनके बड़े टाइम फ्रेम्स की चाल, इनमें स्मार्ट मनी की एक्टिवनेस, यही इंपॉर्टेंट जो है क्राइटेरिया होता है। और यहाँ तक कि बहुत सारे Stocks तो ऐसे होते हैं जो कमेंट्स के माध्यम से हमें देखने को मिलते हैं और उन्हीं के ऊपर हम आपके लिए छोटी सी वीडियो क्रिएट करते हैं ताकि आप रिलेट कर पाओ, समझ पाओ और अपॉर्चुनिटी को एंजॉय कर पाओ। तो चलिए डिटेल में समझते हैं इस वीडियो के माध्यम से एक नया स्टॉक और एक छुपा हुआ Stock Market में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पर क्लिक करके। ये प्राइस एक्शन आपके लिए रेडी है और आप इसको देखिए, समझिए। मैं यही कहूंगा कि आपको टाइम का सदुपयोग करके सीखना चाहिए और सीखने के ऊपर ध्यान देने के लिए ही ये सारी चीज़ें आपके सामने रखी गई हैं और इसके साथ प्रैक्टिस करोगे तो आपको और डिटेल में चीज़ें समझ में आएंगी। देखिए अब इस स्टॉक को ध्यान से देखना, ये है फिनोलेक्स केबल। ये स्टॉक आप जरा सोचिए कि जो सीखने वाले हैं उनकी रडार में ये स्टॉक पता है कब आ गया था। ये जैसे इसने ये रैली दी, ये हाई पार किया, ये स्टॉक इस जोन में हमारे पास ढेर सारे कमेंट्स आने लगे कि भाई फिनोलेक्स केबल तैयार हो चुका है अपनी अपॉर्चुनिटी के लिए। मतलब जब 460 480 था और हमने जैसे ये अराउंड आया, एक वीडियो भी दिवाली स्पेशल Stocks में इसका क्रिएट किया। आप देख सकते हो दिवाली स्पेशल स्टॉक के नाम से इस स्टॉक को फिनोलेक्स केबल। आप ये देखिए क्यों, क्योंकि ये अक्टूबर सीरीज में ही तो दिवाली थी, अक्टूबर नवंबर में। ये 460 480 का प्राइस। उसके बाद देखिए एक रैली आई, फिर अगली करेक्शन, और आप देख सकते हो आज की डेट में कहाँ है, 880 की रेंज में। 480 से 880 की रेंज में है। आपको कह रहे हो वाह, ये तो ऑलमोस्ट डबल के पास पहुंच गया। ये दिवाली स्पेशल स्टॉक है, लेकिन कारण ये स्टॉक मैं आपको क्यों दिखा रहा हूँ उसके बारे में भी बात करेंगे। जी हाँ, इस बार कमेंट आया हमारे पास, वो भी वो भी देखिए मैं आपको कहूंगा जो ये प्राइस एक्शन की सीरीज देख रहे हैं, सीख रहे हैं, उसके उसमें बहुत ही डिटेल में आपको चीजें बता रखी है। तो वो लोग यहाँ पे उसको सीख के कमेंट करते हैं कि हाँ ऐसी एक वीडियो हमारे पास अभी आया है किलपेस्ट इंडिया, जो कि इंसेक्टिसाइड, फंगिसाइड यानी कि एग्रीकल्चर का जो आ, मैं कहूँगा एग्रोकेमिकल आप इसको कह सकते हो, वो वाला स्टॉक है। आप कहोगे यार ये देखिए किलपेस्ट इंडिया ये कैसे रडार में आ गया, अभी देखेंगे कैसे, बहुत ही छोटा स्टॉक है, हिडन स्टॉक में इसीलिए कह रहा हूँ इसको। देखिए 327 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, करंट प्राइस 436 का। अब आप कहोगे यार कितने शेयर है इसके टोटल होंगे देखिए, और उधार भी नहीं है कंपनी के ऊपर, पी रेशियो भी देख लीजिए, और प्रॉफिटेबिलिटी को देखोगे तो पिछले तीन सालों में देख सकते हो प्रॉफिटेबिलिटी और रेवेन्यू को भी। तो ये किलपेस्ट ये क्यों रडार में आया जरा समझते हैं इसको।
अब Kilpest आपके सामने रखते हैं, मैंने आपको इसके सबसे पहले आपको जो चार्ट इसके सामने रख रहा हूँ वो मंथली चार्ट है। वो क्यों रख रहे हैं उसको भी देखिए कि एक बहुत ही बेहतरीन रैली आती है Kilpest में, बहुत ही बेहतरीन करेक्शन आती है। और इसका अगर आप बॉटम प्राइस देखो तो ये साठ रुपये पचास रुपये का लेवल है। इसका ये टॉप प्राइस देखो तो सात सौ रुपये का लेवल है। फिर से एक बढ़िया रैली आती है, फिर से एक करेक्शन आती है। करेक्शन कहाँ आती है? बिल्कुल डीप करेक्शन, बिल्कुल डीप करेक्शन, इंबैलेंस को रिमूव कर दिया गया, बहुत ही बढ़िया। अब जरा सिचुएशन देखिए, रैली करेक्शन, रैली करेक्शन। अब इससे ज्यादा उम्मीद नहीं लगाएंगे। अब आपको यार ज्यादा उम्मीद नहीं, मतलब अगर ये रेंज भी चला जाए तो भी बहुत बढ़िया, जो ये अभी रिसेंट वाला हाई है तो ये उम्मीद लगाएंगे बस इससे। तो चलिए देखते हैं इसको, इन रैलीज को जो आपने देखा इससे पहले रैलीज करेक्शन, रैलीज करेक्शन को, अब इनको छोटे टाइम फ्रेम में समझते हैं। तो Kilpest को समझेंगे छोटे टाइम फ्रेम में, यानी कि रिलेट करके लेके जाते हैं वीकली चार्ट पे, क्योंकि छोटा स्टॉक है तो। और ये देखिए जरा सिचुएशन बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसीलिए ये स्टॉक रडार में आया। और जैसे मैंने आपको कहा कि बार बार देखिए, जब हम बात करते हैं किसी भी स्टॉक की, उनके अलग अलग टाइम फ्रेम्स की प्रैक्टिस करने वाले इन स्टॉक्स को पहले ही समझ लेते हैं, पहले ही जान जाते हैं कि हाँ ये कितने इंपॉर्टेंट स्टॉक है। और जो ये करेक्शन है, जो डिमांड जोन है, देख सकते हो आप ये प्राइस कहाँ आके वापस जा रहा है। प्राइस यहीं पे आया, इसी डिमांड जोन पे रिजेक्शन मिल रहा है, वापस गया, एक हायर लो बना, वापस गया, एक हायर लो बना। और एक बात और ध्यान देने वाली, रिस्क मैनेजमेंट। देखिए रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर हम क्यों बार बार बात करते हैं। कभी भी हो किसी एक स्टॉक में जब आप एंट्री करते हो, आपको बार बार कहा जाता है कि उसमें कितना रिस्क है ये समझिए। अगर वो रिस्क आपके अफोर्डेबल ब्रैकेट में है, आपके अफोर्डेबल ब्रैकेट में है तभी जाना है, नहीं तो बिल्कुल भी नहीं जाना। अब देखिए ये 200 SMA के आसपास सपोर्ट ले रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट। वीकली पे 200 SMA का सपोर्ट लेना, साइकिल स्टार्ट होना कितना इंपॉर्टेंट होता है आप यहाँ से समझ लीजिए। ये इनिशियल लगे देखिए 160 से सीधे 500। अब आप कहोगे वाह, तो ये आपके डीप स्टॉप लॉस यहाँ पे अवेलेबल है, ये इमीडिएट स्टॉप लॉस यहाँ पे अवेलेबल है। रिस्क मैनेजमेंट पता है क्या, मान लो यहाँ पे मैं 380 ये है और मैं इसको 440 पे बाई कर रहा हूँ, ठीक है, और ये 380 पे मेरा स्टॉप लॉस है, यानी कि मुझे पता है मेरा 60 पॉइंट का स्टॉप लॉस है। और मुझे इतना भी पता होगा कि मैक्स लॉस में इस पर्टिकुलर एक इन्वेस्टमेंट में कितना ले सकता हूं, एक इन्वेस्टमेंट में कितना मैक्स लॉस ले सकता हूं, ताकि मेरा जो है ये टारगेट 720 का, 720 मैंने क्यों लिया है, 1 2 3 तीनों का जंक्शन एरिया ले लिया, तीनों कैंडल्स का वीकली का 720। तो 440 से 720 अगर देखा जाए मेरा टारगेट जोन, तो आपको दिख रहा होगा ये तो कम से कम 400 से 280 समथिंग पॉइंट का है और ये यहाँ पे 60 पॉइंट का है। तो समझ गए इस पार्ट को। तो इतना लॉस मैं लेने को तैयार हूं, अगर ये अफोर्डेबल ब्रैकेट में आता है उसके हिसाब से क्वांटिटी को मैनेज तब करेंगे। तो ये रिस्क मैनेजमेंट की चीजें आ गई, कैसे आप पोजीशन का साइज मैनेजमेंट कर रहे हो, कैसे टारगेट एरिया पे जा रही है, ये रिस्क कितना आपका है, क्या ये अफोर्डेबल ब्रैकेट में है, और अगर अफोर्डेबल ब्रैकेट में है तो कितना टारगेट आप यहाँ पे अचीव करने की कोशिश कर रहे हैं, इससे आगे की कहानी जाएगी तो फिर यहाँ पे कंसोलिडेशन जो है इंतजार करेंगे या पुल बैक इंतजार करेंगे, तो वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये रिस्क मैनेजमेंट। अब इसके छोटे टाइम फ्रेम को डेली को समझने की कोशिश करते हैं, क्या इसकी साइकिल स्टार्ट हुई गई डेली में, डेली में जो साइकिल स्टार्ट हुई कि नहीं हुई, यानी कि टू हंड्रेड एस एम ए की जो साइकिल है वो हमारे लिए पॉजिटिविटी है। देखिए किसी भी स्टॉक में अगर आप बियरिश साइकिल में एंट्री करते हो तो आपको लंबा इंतजार करना पड़ता है, इसलिए आपको कहते हैं हम बार बार कि उस स्टॉक से थोड़ा दूर रहिए, या अगर उस स्टॉक में आप जा रहे हो तो आवरली साइकिल पे जा रहे हो तो आपके टारगेट्स भी आवरली साइकिल के बेसिस पे होंगे, या फिर वो आपको एक अर्ली सिग्नल होगा। लेकिन ये देखिए डेली में अगर आप बड़े टाइम फ्रेम्स को फॉलो कर रहे हैं तो साइकिल को समझना, अब आप देखिए इसकी बियरिश साइकिल को, ये नवंबर 2021 है और ये नवंबर 2022 है, नवंबर, ये एक साल इस स्टॉक में कोई मोमेंटम ही नहीं था, साइकिल ही बियरिश थी। अब आएगा मोमेंटम, जैसे यहाँ देखिए बियरिश साइकिल हुई वापस बुलिश होगी। अब देखिए अब आ गए हम किसमें, बुलिश साइकिल में। अब हमारे पास मोमेंटम है, प्रोबेबिलिटी है, लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी हो रही है, तो सबसे पहला टारगेट इसका ये रहेंगे 540। फिर यहां से उम्मीद करेंगे और जर्नी के लिए। अब देखिए यहां आप देखोगे जो गैप ऐप क्रिएट हुए हैं, देखिए इसीलिए मैं आपको सामने इस स्टॉक को यहां तक ले जा रहा हूं। देखिए वन, ये गैप ये देख रहे हो, तो ये, ये उम्मीद रखेंगे धीरे धीरे करके ये स्टॉक की जर्नी। ये कौन सा स्टॉक है, किलपेस्ट। रडार में क्यों आया है, इसकी साइकिल के बेसिस पे और आप लोगों के नजरों के बेसिस पे। किलपेस्ट इंडिया छोटा स्टॉक है, बहुत ही छोटा स्टॉक है, हाँ पॉजिटिविटी है और आपको मैं कहूंगा पी रेशियो है, आप देख सकते हो, डेट फ्री स्टॉक है, एग्रोकेमिकल का स्टॉक है। इसी तरीके से आप इस स्टॉक की हमने बात करी थी, देखिए कुछ ही दिन पहले टी I L की इसकी बात करी थी, आप सोचिए देखिए सीधे एक ही दिन के अंदर अगले दिन ही जबरदस्त तरीके से रैली थी, अंडर वैल्यूड स्टॉक था। ये देखिए प्रॉफिट ग्रोथ देखिए, तो ये छोटे छोटे स्टॉक जरूर होते हैं। इसी तरीके से अभी हम रिसेंटली लिंकन फार्मा के ऊपर बात कर रहे थे, आज कहाँ पहुंच गए देखिए 370 के आसपास है, तीन सौ अड़सठ सत्तर के आसपास। ये छोटे स्टॉक जरूर है, इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन भी जरूर है। हिडन स्टॉक जब ये लाइमलाइट में आते हैं तो फिर आपको देखेंगे जब बड़ी रैली आ जाती है। फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को और उम्मीद करूंगा कि आप सीख जरूर रहे होंगे इन वीडियोज के माध्यम से और प्रैक्टिस जरूर कर रहे होंगे। और अगर आप प्रैक्टिस करते हो तो डेफिनेटली आपको इंपैक्ट भी दिख रहा होगा, साइकिल्स को समझने लग गए होंगे। और अगर आपको अच्छे लगते हैं यहाँ पे लर्निंग्स, तो मैं आपको यही कहूंगा कमेंट्स के थ्रू हमें भी मोटिवेट करते रहें, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सीखते रहें। रिस्क मैनेजमेंट के बारे में लोगों को भी अवेयर करते रहें। Thank you, thank you for watching the video.